नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे होम्योपैथी की एक बहुत ही शानदार मेडिसिन जिसका प्रयोग बहुत ज़्यादा कंडीशंस में किया जाता है, उसका नाम है sepia. दोस्तों दोस्तों sepia एक देखा जाए तो फीमेल डोमिनेटिव मेडिसिन है कि इसका मतलब लाइक आप समझ लें फीमेल की मैक्सिमम हर बीमारी के लिए sepia का प्रयोग किया जाता है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है कि पुरुष इसका प्रयोग नहीं कर सकते। अगर आपको इनके लक्षण सिमिलर लग रहे हैं, आप में ऐसे लक्षण देखने को मिल रहे हैं, तो आप भी यानी कि मेल्स भी बेशक sepia का प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में कि sepia का प्रयोग किन किन बीमारियों में, किन किन लक्षणों में किया जा सकता है, इसको किस पोटेंसी में यूज़ करें तो ये अच्छा काम करेगी, और साथ ही इसके लिए अगर कोई कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन है जो इसकी क्वालिटी को और इन्हांस कर दे उसके बारे में भी बताऊंगी दोस्तों। तो ये वीडियो आपके लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहे दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अब आप सभी मेरे साथ मेरी वेबसाइट Dr. Pranjali डॉट कॉम पे जुड़ सकते हैं, जहां आपको मेरे अपॉइंटमेंट एवं मेडिसिन संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। मेरे आगे जितने व्लॉग्स होम्योपैथिक या नॉर्मल हेल्थ रिलेटेड आएंगे उन सब की अपडेशन भी आपको मिलेगी। और अगर आप सभी मेरे साथ मेरी SOCIAL MEDIA प्लेटफॉर्म पे जुड़ना चाहते हैं तो उसके भी लिंक्स आपको वहाँ पे अवेलेबल मिलेंगे। तो आप सभी एक बार मेरी साइट को विजिट ज़रूर करें। चलिए बात करते हैं दोस्तों sepia के बारे में। दोस्तों sepia एक मोलस्का फैमिली से बिलोंग करने वाली एक कैटल फिश होती है। कैटल फिश एक तरह की मछली होती है दोस्तों, उससे बनाई गई ये मेडिसिन है। दोस्तों इसका प्रयोग महिलाओं की हर समस्याओं के लिए, आप समझ लें हर, मैं इसीलिए हर शब्द का प्रयोग कर रही हूँ, ऑलमोस्ट जितनी भी परेशानी महिलाओं में होती हैं, चाहे वो छोटी बच्चियों से लेकर एडल्ट्स में, ओल्ड एज वालों में, जैसे मीनोपॉज के सिम्टम्स हैं, एडल्ट्स में बहुत बार ऐसे मेंस्ट्रुअल रिलेटेड इशू आते हैं, बच्चों में रिलेटेड ऐसे इशू आते हैं, साथ ही उनको फाइब्रॉइड है, प्रोलैप्स ऑफ यूट्रस है, मीनोपॉजल सिम्टम्स हैं, इन सब पे दोस्तों इसका बहुत ही अच्छा प्रयोग है। और साथ ही साथ दोस्तों ये पुरुषों पे भी अच्छी काम करती है अगर उनको सिम्टम सिमिलैरिटी मिल रही है तो। अगर मेडिसिन्स आपको सिम्टम्स के बेसिस पे आपने ली है तो वो आप पे भी उतनी ही बेहतर काम करेगी। तो दोस्तों बात करते हैं, जैसे हम पैटर्न फॉलो करते हैं हेड टू टो में, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी इसका माइंड सिम्टम। माइंड दोस्तों sepia का एक बहुत ही करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स आते हैं। इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड यूज़ किया जाता है होम्योपैथी में, इनडिफरेंट। इनडिफरेंट का मतलब होता है उदासीन। उदासीन मतलब आ, आप उन लोगों के प्रति उदासीन हो जाएं जिनसे आप बहुत ज़्यादा अटैच हैं, जिनसे आप बहुत स्नेह करते हैं, उनके प्रति आप में उदासीनता आने लगे, चाहे वो आपके फैमिली मेम्बर्स हों, आप लाइक आपके हस्बैंड हों, आपके बच्चे हों, या आपके लाइक जो सिबलिंग्स हों, पेरेंट्स हों, उनके प्रति आपको उदासीनता आने लगे। इस महिला में दोस्तों एक अंदर से ऐसी थिंकिंग शुरू हो जाती है, वो सोचती है कि घर का कोई भी इंसान उससे लगाव नहीं रखता, उससे प्यार नहीं करता, इसलिए वो हमेशा अपने आप को एक नेग्लेक्टेड फील करने लगती है, जबकि ऐसी सच्चाई नहीं होती। घर के लोग उसको उतने ही वैल्यू करते हैं, लेकिन इंटरनली वो ऐसा सोचना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से धीरे धीरे उसके अंदर ये उदासीनता आनी शुरू हो जाती है। सेकंड दोस्तों, जब बहुत जल्दी बहुत छोटी छोटी बात पे गुस्सा आएगा उसको, बहुत क्विक हाइपर सेंसिटिव होगी हर छोटी चीज़ों के लिए, और गुस्सा आया तो जाके अकेले बैठ जाएगी, बिल्कुल किसी से बातचीत नहीं करना पसंद करेगी, और अंदर दिल में उसको अकेले रहने से उसको उलझन भी हो रही है, लेकिन वो बाहर लोगों को ये दिखाने के लिए कि मैं गुस्सा हूँ, उसके लिए वो अंदर जाके बैठ जाएगी। सारा काम धाम छोड़ के अकेले बैठ के रो रही है। ज़्यादातर अकेले रोना पसंद करती है, अकेले बैठ के अपने आप को कमरे में बंद करके रोने बैठ जाएगी। अगर मैं इसके साथ ही आपको कंपैरिजन में दूं दोस्तों, तो दो ऐसी मेडिसिन्स हैं जिनको इसके साथ मेंटली कंपेयर किया जाता है और बहुत अच्छे उसमें डिफ्रेंशिएशन है। आप पल्साटिला की बात कर लें, मैंने पल्साटिला पे वीडियो बनाया है। उस पल्साटिला की जो फीमेल होगी बहुत माइल्ड नेचर की होगी, गुस्सा आएगा उसको, लेकिन अगर आपने उसको समझाया तो वो मान जाएगी, वापस से नॉर्मल हो जाएगी। Sepia कभी नहीं मानेगी। Sepia को कंसोलेट करने में काफ़ी समय लगेगा आपको, धीरे धीरे करके फिर उसका जब गुस्सा ठंडा होगा देन वो नॉर्मल होगी। थर्ड मेडिसिन है natrum mur. Natrum mur highly aggressive होती है दोस्तों, आप उससे इतनी से बात बोलेंगे वो आपसे तुरंत लड़ना चालू कर देगी, और आपसे वो और कंसोलेशन आपने उसको समझाने की कोशिश की तो और गुस्सा करेगी, तो उसको कंसोलेशन किसी हद में बर्दाश्त नहीं होता। Sepia को थोड़ा देर बाद वो बेटर होनी शुरू होती, पल्साटिला बेचारी तुरंत मान जाती है। तो ये तीन डिफ्रेंशिएशन माने इन दवाओं में कैसे आपको डिफ्रेंशिएट करना है, किसको Sepia देनी है, किसको पल्साटिला, किसको नेट्रम म्यूर देनी है। जो नेट्रम म्यूर वाली पेशेंट होती है वो सारी चीज़ों को अपने अंदर रखे रहेगी, इसीलिए वो और ज़्यादा चिड़चिड़ी और गुस्सैल हो जाती है। वो अपना काम धाम करती रहेगी, वो नहीं कि सब छोड़ के बैठ गए, करती रहेगी, कुड़ती रहेगी अपने अंदर और चीज़ें करके वो अंदर पूरी तरह से भर के बैठती है, और इसीलिए हर छोटी छोटी बात पे वो गुस्सा करती है। और दोस्तों अगर इसके लुक वाइज मैं बताऊं तो जो Sepia पेशेंट्स हैं मोस्टली देखने को मिलता है बहुत दुबली पतली सी पेल कलर की लेडी दिखेंगी। इसको वॉशर वुमेन रेमेडी बोला जाता है कि जो स्पेशली अगर उन महिलाओं में आपने ये चीज़ ध्यान दें कि अगर किसी को पानी में काम करने से परेशानी बढ़ रही है तो भी आप Sepia उन पेशेंट्स को दें, उनको ये बहुत अच्छी काम करती है। नेक्स्ट दोस्तों इसके जो माइंड सिम्टम्स में है कि इसको अ, अकेले रहना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, अकेले रहने से अंदर उसको तकलीफ़ हो रही है लेकिन वो दिखाती नहीं है। तो ये कुछ ऐसे पिक्यूलर जो मेंटल सिम्टम है Sepia के, अगर इससे आपकी सिमिलरिटी है या आपके घर के किसी मेम्बर की सिमिलरिटी है, आप उनको बेशक दें Sepia, ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों इसके हेड के सिम्टम में। हेड के सिम्टम में दोस्तों सर में दर्द, सर में दर्द उन महिलाओं में, उन बच्चियों में देखने को मिले अगर पीरियड्स आने के आसपास आपको सर में दर्द शुरू होता है और जैसे पीरियड गया आपके सर में दर्द कम हो जाए और उस दौरान आपको बहुत सीवियर सर में दर्द होता हो, उसके साथ आपको वॉमिटिंग लगने लग जाए, नोजिया कंटिन्यू बना रहे, आपको लाइट साउंड से दिक्कत लगे और जैसे पीरियड शुरू हो गया आपको कंडीशन बेटर हो जाए, Sepia ज़रूर ट्राई करें और ये आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड करेगी। पेन के सेंसेशन के बारे में बात करते हैं या पेन की लोकेशन के बारे में बात करते हैं, आपको मोस्टली लेफ्ट साइड का जो सर में दर्द ज़्यादा देखने को मिले कि लेफ्ट साइड में आपको सर में दर्द बढ़ रहा है और कभी आपको माथे की साइड मिल सकता है, कभी ये साइड में लग सकता है, लेकिन पेन मोस्टली आपको लेफ्ट में मिले, साथ ही वॉमिटिंग नोजिया लगे और दोस्तों अंदर आपको सर में ऐसा लगे जैसे कुछ घूम रहा है, मूव कर रहा है, इतना इंटेंस पेन लगे, एकदम सुई चुभ रही है, ऐसा दर्द लगे तो आप डेफिनेटली Sepia को ट्राई करें दोस्तों। छोटी बच्चियों में भी ये बहुत अच्छा काम करती है कि अगर जो टीन एज गर्ल्स हैं उनके पीरियड्स के आसपास उनको सर में दर्द मिल रहा हो, साथ में पीरियड्स में जो फ्लो है वो बहुत स्केंटी मिले, बहुत कम मात्रा में अगर आए तो आप Sepia ज़रूर ट्राई कराएं, आपको ये बहुत अच्छे रिजल्ट देगी। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों इसके फेस के बारे में। फेस दोस्तों जो है मैंने जैसे बताया कि येलो कॉम्प्लेक्शन की फीमेल होती है, एकदम पीला एक डस्की लुक आने लगे फेस पे, आपको बिल्कुल आ, एक चाम ना दिखे, एक फ्लॉलेस स्किन ना दिखे, एक डस्की सा आपको कलर दिखे, साथ में आपको मिलाज्मा की शिकायत देखने को मिले। Sepia बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों मिलाज्मा के केस में, स्पेशली जो लोकेशन ऑफ मिलाज्मा है, जो झाई की लोकेशन है, वो आपको यहाँ ये नाक से लेते हुए पूरे इस तरह के पार्ट को एक तितली जैसा लाइक शेप कवर करती हो, तो Sepia ज़रूर ट्राई करें। और साथ में अगर आपकी हिस्ट्री है कि आपको पीरियड्स इरेगुलरिटी रहती है या यूट्राइन कुछ डिस्कम्फर्ट है तो डेफिनेटली आप Sepia ट्राई करें दोस्तों, इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं और पेशेंट बहुत क्विकली रिजर्व करता है। सो नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों इस, इसके एब्डोमिनल और स्टमक के केसेस के, के सिम्टम्स के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। अगर आपको दोस्तों सुबह उठते से खट्टी डकार बदहजमी सी लगने लगती है, जी मतलाने लग जाता है, ये केस दोस्तों आपको प्रेगनेंसी के दौरान भी महिलाओं में देखने को मिल सकती है। और अमूमन लाइक ऐसा देखा गया है कि जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर फीमेल्स का होता है उनमें मॉर्निंग सिकनेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है कि सुबह उनको उल्टी सी लगती है, जी मतलाता रहता है, खाना देखते से वॉमिटिंग फील होने लगती है या उसकी स्मेल से उनको वॉमिटिंग फील होने लगती है। इस केस में भी आप Sepia का प्रयोग कर सकते हैं, बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। अगर आपको बहुत ज़्यादा एसिड, विनेगर या फिर आप अचार, ये सारी चीज़ें खाने की इच्छा होती है लेकिन दूध एकदम एवर्जन है, आपको मिल्क लेना बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन ये खट्टी मसालेदार वाली चीज़ें खाना पसंद करते हैं, खाने मुंह का स्वाद जो है आपको बहुत अजीब सा टेस्ट लगता है, आपको लगता है हर चीज़ बहुत नमक ज़्यादा पड़ा हुआ, नमकीन सा टेस्ट बना रहता है, टेस्ट आपको साथ में आपको मुंह में एक स्मेल सी फील होती रहती है, उस केस में भी आप Sepia प्रयोग करें, बहुत अच्छी काम करती है दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको बहुत पेट फूला लगता है, पेट फूला मीन्स फ्लैचुलेंस, आपको गैस बनी सी लगती, पेट टाइट लग रहा है, उसके साथ आपको बर्प्स आ रही है, थोड़ा जो राइट साइड आपका है, जो लीवर साइड है, उसमें आपको थोड़ा सा सोरनेस और पेन रह रहा है और साथ ही साथ आपको आ, जो वॉमिटिंग टेंडेंसी बनी रह रही है उस केस में भी आप सीपिया ना सिर्फ फीमेल मेल भी प्रयोग कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छी रिस्पॉन्ड करती है। बात करते हैं इसके अब रेक्टल यानी कि लोअर एब्डोमिनल पार्ट की, या फिर आप समझ लें कि रेक्टल एरिया, यूरिनरी एरियाज़ के बारे में। दोस्तों अगर आपको मोशन के दौरान ब्लड आ रहा है, आपको लग रहा है रेक्टम में बहुत ज़्यादा सूजन सी आ गई, ऐसा लग रहा है एक बॉल जैसा सेंसेशन लग रहा है कि एनएस पे बिल्कुल कोई बॉल अटक सी गई है, आपको मोशन पास नहीं हो रहा है, कॉन्स्टिपेशन रह रहा है, मोशन पास करने के दौरान आपको ब्लड आ रहा है, जो मोशन है बहुत ज़्यादा हार्ड और ब्राउनिश कलर का मोशन हो रहा है और मोशन पास करने के बाद आपको बिल्कुल असहनीय पेन हो रहा है, पेट में मरोड़ उठ रही है, इन सारे केसेस में आप सीपिया का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको और ओवरऑल जो सिम्टम्स मैच कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप सीपिया के साइड सोचें और आपका उसका प्रयोग करें, ये बहुत अच्छी काम करती है दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों प्रोलैप्स ऑफ रेक्टल या फिर एनआई के केस में भी यूज़ किया जाता है कि अगर एनस में प्रोलैप्स की कंडीशन आ रही है, वो नीचे की तरफ आपको लटका सा लगने लग गया है, उस केस में भी सीपिया बहुत अच्छी काम करती है और आप इसका प्रयोग अवश्य कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इसके यूरिनरी सिम्टम्स के बारे में दोस्तों। दोस्तों अगर आपको यूरिन में रेड कलर का कुछ सेगमेंट सा दिख रहा है, ऐसे रेड सेगमेंट दिख रहा है और पेन हो रहा है यूरिन पास करने में, साथ ही साथ दोस्तों आपको एक सिस्टाइटिस का टेंडेंसी लगी। सिस्टाइटिस उसको बोलते हैं कि आपका जो अंदर ब्लैडर है उसमें सूजन बहुत लंबे समय से आ रही हो, उसका एक बहुत विशेष लक्षण होता है कि आप यूरिन पास करके आए हैं और थोड़ी देर बाद आपको ऐसा महसूस होने लगे कि यूरिन फिर से लग गई है, या एक बार आप यूरिन पास करके आए हैं तो आपको एक सेटिस्फैक्शन नहीं लगता कि ब्लैडर पूरी तरह से खाली हुआ है, तो एक क्रॉनिक सिस्टाइटिस का लक्षण हो सकता है या सिस्टाइटिस का लक्षण हो सकता है, और अगर बहुत लंबे समय से है तो उसको क्रॉनिक सिस्टाइटिस बोलेंगे। उस केस में भी बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। यूरिन का फ्लो बहुत धीरे धीरे आ रहा है, बहुत अच्छे से फ्लो में यूरिन नहीं आ रही है। साथ ही साथ दोस्तों आपको इनवॉलेंट्री यूरिनेशन की भी टेंडेंसी मिल रही है कि आपको आप, आपके बिना जाने आपको यूरिन पास हो जा रहा है, और स्पेशली जब आप सो रहे हैं और सोने के कुछ ही घंटों के अंदर ही आपको यूरिन पास हो जा रही है, उस केस में भी सीपिया बहुत अच्छी काम करती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट अच्छे केस पे काम करती है, फीमेल में लक्षण बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, इनवॉलेंट्री यूरिनेशन वाइल लाफिंग और कफिंग, मीन्स कि आप खांस रहे हैं या फिर हंस रहे हैं, मतलब तेज़ी से आपने हंसा या खांसा तो आपको यूरिन पास हो जाता हो। ये मैंने बहुत सारी उन महिलाओं में देखा जिनको बहुत फ्रीक्वेंट डिलीवरी के केस मिले हैं या एबॉर्शन का केस रहा है, उनमें धीरे धीरे मसल्स में कमज़ोरी आने लगती है, इस वजह से उनमें ये लक्षण आता है। तो उन महिलाओं के लिए सीपिया बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है, आप उनका प्रयोग अवश्य कर सकते हैं। दोस्तों फीमेल में बहुत ही अच्छे एरियाज़ में ये काम करती है। अगर आपको दोस्तों नीचे जो लोअर पार्ट है मतलब पेल्विक एरिया बहुत ज़्यादा रिलैक्स लगता हो, उसमें लगता है बहुत शिथिलता आती जा रही है और आपके जो पीरियड्स की रेगुलरिटी है बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो रही है, ये प्रोलैप्स ऑफ यूट्रस में बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। जो महिलाएं, महिला है उसको ऐसा सेंसेशन होता है कि वेजाइना के थ्रू उसके जितने भी पार्ट्स हैं वो बाहर निकल जाएंगे, वो अनईजीनेस उसको होती है, इसलिए वो बार बार अपने पैरों को एक के ऊपर एक ऐसे चढ़ा के रख के बैठना पसंद करती है, ताकि उसको ऐसा लगता है कि अगर मैं ऐसे बैठूंगी तो कोई भी चीज़ अंदर से बाहर नहीं निकलेगी। तो ये एक सेंसेशन, इसको बोलते हैं बियरिंग डाउन सेंसेशन, ये सेंसेशन महिलाओं में बना रहता है। ये भी उन महिलाओं में ज़्यादा देखने को मिलता है जिनको बहुत फ्रीक्वेंट डिलीवरी या फिर फ्रीक्वेंट अबॉर्शन के केस होते हैं, उनमें ये लक्षण बहुत कॉमनली देखने को मिलता है। साथ ही उन महिलाओं में ये बहुत अच्छा काम करती है जिनको पीरियड्स इरेगुलरिटी रहती है, या तो बहुत कम पीरियड आता है, बहुत बहुत डिलेड रहता है या अनियमित रहता है, या फिर बहुत जल्दी जल्दी आता है और बहुत लंबे समय तक के लिए चलता है। इन दोनों ही केसेस में सीपिया बहुत अच्छा काम करती है। लिकोरिया के केस में दोस्तों ये बहुत अच्छा काम करती है। अगर आपको जो लिकोरियल डिस्चार्ज है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हरे रंग का हो रहा हो और उसके वजह से आपको वेजाइनल एरिया में बहुत ज़्यादा ईचिंग रेडनेस रह रही हो, उन केस में भी आप सीपिया का प्रयोग करें, बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। मीनोपॉजल फीमेल्स में बहुत अच्छा काम करती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा घबराहट, बेचैनी लगती हो, बहुत ज़्यादा दुखी रहती हैं आप, आपको चीज़ें लग रही हो कि बहुत आपके हाथों से बिल्कुल निकलती जा रही हैं, आप बहुत परेशान रहती हूँ, उस केसेस में भी सीपिया प्रयोग करें, आपको ये बहुत अच्छी काम करेगी। तो दोस्तों ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम्स थे जो मैंने आपके साथ शेयर करे सीपिया के। वैसे तो ये बहुत बड़ी मेडिसिन है तो उसको पूरी तरह से इसमें समराइज़ करना पॉसिबल नहीं था, पर जिन जिन एरियाज़ पे इसका बहुत अच्छा प्रयोग था मैंने वो आपके साथ डिस्कस किया, तो आप इसका प्रयोग करें। आप बात कर लेते हैं किस पोटेंसीज़ में आपको यूज़ करनी है। हमेशा शुरू करें दोस्तों थर्टी पोटेंसी से, तीस पोटेंसी का प्रयोग आप जो भी सिम्टम्स अगर आपको मिल रहे हैं तो उन पर प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके मेंटल सिम्टम्स बहुत अच्छे मैच कर रहे हैं जो मैंने आपको आगे बताया था, अगर उनमें आपको लग रहा है कि सिमिलरिटी बहुत ज़्यादा है तो उसमें टू हंड्रेड पोटेंसी या वन एम पोटेंसी का प्रयोग कर सकते हैं। टू हंड्रेड आप ले रहे हैं तो हर सुबह में एक बार लें डायरेक्टली ज़बान पे। तीस नम सी एच की पोटेंसी ले रहे हैं तो दो बूंद दिन में तीन बार सुबह दोपहर शाम डायरेक्टली टंग पे लेना है। और सी पी एफ वन एम अगर आपने चूज़ की है और आपको लग रहा है बहुत डोमिनेटिव सिम्टम्स आपको मैच कर रहे हैं तो सिर्फ हफ्ते में एक बार इसकी दो बूंद आपको लेनी है ज़बान के ऊपर। अब बात करते हैं इसकी कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन के बारे में। दोस्तों अगर सीपिया को आप नेट्रम म्यूर के साथ कंपनी लाइक कॉम्प्लीमेंट करते हुए देंगे तो ये और अच्छा काम करती है। सीपिया अपने मेडिस अपनी जो एफिशिएंसी है उसको और बढ़ा लेती है अगर आप उसके साथ नेट्रम म्यूर का प्रयोग करते हैं। तो अगर थर्टी नेट्रम म्यूर यूज़ की, थर्टी सीपिया आपने यूज़ की तो थर्टी नेट्रम म्यूर का भी उसके साथ साथ प्रयोग करें, ये और भी अच्छे रिजल्ट आपको देगी। तो आशा करती हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.